हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Rydonn nursing academy में। अपन पढ़ रहे हैं Theories of development. पिछले दो वीडियो में अपन ने साइकोसोशल थ्योरी और साइकोसेक्सुअल थ्योरी कंप्लीट कर ली है। जिन्होंने नहीं देखा है वो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। आज अपन बात करेंगे Cognitive theory और moral theory, दोनों को कंबाइंड पढ़ेंगे अपन, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, Cognitive या इसका दूसरा नाम है Intellectual theory, अंडरस्टूड। इसको पहले मैं बता चुका हूँ फर्स्ट वीडियो के अंदर कि आपको जहाँ पे भी piaget नाम आए तो आपको एक लाइन याद रखनी है, चोखा इंटेलिजेंट piaget. चोखे से मतलब आपको याद रहेगा कि इसके चार Stages हैं, चोखा चौथा मतलब चार Stages हैं। इंटेलिजेंट से आपको याद रहेगा कि इन्होंने Intellectual theory दी है और किसने दी है, piaget ने, ये Jean piaget हैं, अंडरस्टूड। उन्होंने अपनी थ्योरी के अंदर एक वर्ड दिया, स्कीमा। स्कीमा क्या होता है जनरली? स्कीमा, स्कीमा होता है पॉकेट ऑफ information. अपने ब्रेन के अंदर जो information होती है वो कई पॉकेट के अंदर स्टोर होती है, उन्होंने बताया। उसके जो इकाई है, उसकी जो यूनिट है, उसको उन्होंने स्कीमा बोला, अंडरस्टूड। इन्होंने अपनी जो थ्योरी है उसका बेसिस क्या लिया, उन्होंने बोला कि जो अपना इंटेलिजेंस है, जो अपनी बुद्धि है, वो धीरे धीरे डेवलप होती है on the basis of environment. Environment में जैसी जैसी सिचुएशन अपने पास आती है, अपने ब्रेन के अंदर जो स्टोर्ड information पॉकेट है, मतलब जो स्कीमा है, वो उसके ऊपर अप्लाई होते हैं सिचुएशन के ऊपर, और उससे अपन कुछ सीखते हैं और उससे अपनी इंटेलिजेंट बनती है। उन्होंने तीन कंसेप्ट दिए, ये तीनों कंसेप्ट यहाँ लिखे हुए हैं, Assimilation, Equlibration और Accommodation. देखो ये तीनों क्या हैं, सिंपल है, इसके अंदर क्वेश्चन आज तक तो आया नहीं है। आप देखिए, मैं समझा देता हूँ आपको क्या होता है। Assimilation, Assimilation का मतलब होता है जैसे मेरे ब्रेन के अंदर कोई information स्टोर्ड है पहले से, ठीक है, मेरे सामने कोई नई सिचुएशन आई और मैंने उस सिचुएशन के ऊपर जो स्टोर्ड जो information पॉकेट है, जो स्कीमा है, वो मैंने उसके ऊपर अप्लाई किया और उसके अंदर कुछ और चीज़ ऐड कर ली थोड़ी बहुत, इसको बोलते हैं Assimilation.
अंडरस्टूड। जैसे एक बच्चा है, वो जानता है कुत्ता क्या होता है, अंडरस्टूड। उसके घर में एक कुत्ता है, उसके पापा ने बताया ये कुत्ता है, तो उसके दिमाग में स्टोर्ड है उसकी फ़ोटो और उसको कुत्ता कहते हैं, ऐसी इन्फॉर्मेशन उसके स्टोर्ड है। वो बाहर घूमने जाता है तो एक अलग ही कुत्ता देखता है, वो अलग ही नस्ल का कुत्ता है, उसको देखता है, तब उस तब वो देखता है ये क्या है, तो उसके पापा को पूछता है, तो पापा बोलते हैं कि ये भी कुत्ता है। तो वो पहली वाली जो इन्फॉर्मेशन है, जो पॉकेट ऑफ information है, वो स्कीमा है, वो उसके ऊपर अप्लाई करता है और बोलता है कि हाँ ऐसा भी कोई कुत्ता हो सकता है, अलग अलग किस्म के कुत्ते होते हैं। मतलब उसने पहले वाले जो इन्फॉर्मेशन के अंदर कुछ चीज़ और ऐड कर ली, उस नॉलेज को क्लियर कर लिया और वो उसके अंदर ऐड हो गया, उसको बोलते हैं Assimilation. दूसरा है Equlibration. Equlibration ये एक प्रोसेस है जब वो अपने अंदर स्टोर्ड जो इंफॉर्मेशन का पॉकेट है और एनवायरनमेंट के बीच में जो एक इक्विलिब्रियम चलता है, ठीक है, एक साम्य चलता है, उसी को, उसी प्रोसेस को Equlibration बोलते हैं। यदि इक्विलिब्रियम चलता है तो वो उस चीज़ को थोड़ा सा ऐड कर लेता है और डिसइक्विलिब्रियम होता है तो वो नई चीज़ सीख जाता है, ठीक है। वो पुराने वाली स्टोर्ड पैकेट को यदि वो पूरा का पूरा चेंज कर लेता है कि ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा है, तो उसको बोलते हैं फिर Accommodation, उसको चेंज करना है इंफॉर्मेशन को। इसके अंदर जो Age range है, देखो मैं पहले ही बता चुका हूँ मेरे पह, दो पहले वाले वीडियो में कि साइकोसेक्सुअल थ्योरी और साइकोसोशल थ्योरी की Age range सेम होएगी और वो आपको याद कहाँ से होगी, मेरी ट्रिकी क्लॉक वीडियो से, ओके। और जो Cognitive theory है और जो मोरल थ्योरी है उनका Age range सेम रहेगा। वो किस चीज़ से याद रहेगा, मैंने यहाँ लिखा है दो सगा, अंडरस्टूड। यहाँ नीचे देखो Age range किससे याद होएगा, दो सगा। सगा क्या होता है, मारवाड़ी का एक वर्ड है सगा, जो हिंदी में जो समधी वर्ड होता है ना उसको बोलते हैं। तो आप इस तरीके से याद रखो, दो सगा, दो सगे हैं, दो समधी हैं, कौन है, एक तो piaget और एक कौन सा आपका Kholberg, अंडरस्टूड। उन दोनों में सेम Age range होगा। दो सगा का मतलब क्या है, दो से दो, छह से सात और गा से ग्यारह, ठीक है। तो ये देखो दो सात ग्यारह, तो इसको जीरो टू टू एक आ जाएगी एक स्टेज, फिर टू टू सेवन दूसरी स्टेज आ जाएगी, फिर सेवन टू इलेवन तीसरी स्टेज आ जाएगी, इलेवन टू एडोलिसेंस वो आपकी चौथी स्टेज आ जाएगी, अंडरस्टूड। ऐसा का ऐसा ही किसमें होगा, आपकी Kholberg थ्योरी के अंदर। उसके अंदर तीन ही स्टेजेज हैं, तो अपने इसकी एक एक स्टेज अपन को काटनी पड़ेगी, वो जीरो वाली, ठीक है। वहाँ स्टार्ट होएगी दो से सात, सात से ग्यारह और ग्यारह से आगे तक, अंडरस्टूड। लेकिन जो Age range है वो सेम फॉलो होएगी।
आपको मैंने पहले बताया कि जहाँ piaget आए आपको एक लाइन याद रखनी है, चोखा इंटेलिजेंट piaget। चोखा मतलब चार, चौथा मतलब इसके पास चार स्टेजेस हैं। अब वो कौन सी स्टेजेस हैं वो देखिए। फर्स्ट वन है sensori-motor stage, ठीक है, वो दो सग्गा से एज, age range याद हो जाएगी आपको, जीरो टू टू ईयर। दूसरी स्टेज है Pre-operational stage, दो से सात ईयर। थर्ड है concrete operation operational stage, seven to eleven year. Concrete का मतलब क्या होता है? Concrete और एब्स्ट्रैक्ट ये दो अपोजिट वर्ड हैं एक दूसरे के। Concrete का मतलब होता है जिसको अपन महसूस कर सकते हैं, देख सकते हैं, मटेरियल है वो, छू सकते हैं उसको। और एब्स्ट्रैक्ट इमेजिनरी थिंग, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष होता है ना, वैसे प्रत्यक्ष का मतलब होता है Concrete और अप्रत्यक्ष आपका एब्स्ट्रैक्ट ना, Concrete operational stage. फोर्थ है आपका formal operational stage. अंडरस्टूड? इसको आपको कैसे याद रखना है, आपको एक फंडा याद रखना है, ठीक है। इसके अंदर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि भाई ये सिचुएशन किस स्टेज में होती है, ये दूसरी सिचुएशन किस स्टेज में होती है। बस आपको नाम याद रह गए ना तो यहाँ से क्वेश्चन आपका गलत होएगा नहीं, और नाम याद करवा दूंगा मैं आपको। अंडरस्टूड? इसमें आप देखिए एक फंडा लिखा हुआ है, एक ट्रिक लिखी हुई है, same PO coffee, same PO coffee, same S E M P O P O को CO फी, कॉफी। सेम से आपको याद रह जाएगा sensori-motor stage, पीओ से आपको याद रह जाएगा Pre-operational stage, को से याद रह जाएगा Concrete operational stage, फी से आपको याद रह जाएगा formal operational stage. Same PO को फी, इस तरीके से आपको चार स्टेज याद रखनी है। अंडरस्टूड? अब इसके अंदर क्या क्या सिचुएशंस होती हैं वो आपको आगे ये एक नई ट्रिक से आपको याद करवा दूंगा मैं, ठीक है। यहाँ देखिए सेम पीओ को फी, मतलब ये पहली stage, second stage, third stage, fourth stage. Understood? अब इसके अंदर क्या है, अब सेम के आगे मैंने लिख दिया जस्ट ओपी, ठीक है। आप ऐसे याद रखो, सेम सेम मतलब सम्मान, ओपी अपोजिट, सम्मान का अपोजिट, ऐसे याद रखो, OP same opposite, OP. OP का मतलब यहाँ पे है Object permanence. Object permanence क्या होता है? जैसे किसी बच्चे को मैं एक कोई भी कोई भी चीज़ दिखाता हूँ, जैसे दस का नोट दिखाया मैंने उसको, उसको पता नहीं है, उसने पहले कभी नहीं देखा ये चीज़ क्या है, ठीक है, उसने कभी उसको टच नहीं किया, ठीक है, या कोई ऐसी चीज़ है जिसमें स्मेल आती है तो वो भी उसने उसको नहीं किया, ठीक है, तो वो मैं दस का नोट दिखाता हूँ, वो उसके बारे में कुछ नहीं जानता, ठीक है, मैं उसको छुपा लेता हूँ और फिर थोड़ी देर बाद में वापस उसको दिखाता हूँ, तो उसके दिमाग में वो पहले से ही बैठा होता है कि ऐसी सी एक चीज़ है जो पहले भी अपन ने देखी थी, मतलब वो ऑब्जेक्ट को याद रखने की उसकी कैपेसिटी आ जाती है। ऐसा सा एक ऑब्जेक्ट होता है उसके दिमाग में आ जाता है, object permanence बोलते हैं इसको। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है कि जीन पियाजी की कौन सी स्टेज के अंदर object permanence पाया जाता है, वो है आपकी सेम sensori-motor stage, ठीक है, S E M सेम मतलब सम्मान, उसका अब याद रखने के लिए अपोजिट कर दो, ओ पी, अपोजिट का मतलब O P, O double P O S I T होता है अपोजिट, उसका ओ पी याद रख लो, ठीक है। Next P O, P O, P O मतलब पीना, ड्रिंक। क्या पियो? नीचे तो कॉफ़ी पी रहे थे तो इधर कॉफ़ी तो लिख नहीं सकते, इसलिए मैंने SLiCe लिखा है। SLiCe आती है ना माजा जैसी, ठीक है, SLiCe, पीओ SLiCe. अब देखो एस से बनता है symbolic, एल से बनता है language, आई से कुछ नहीं बनता, वो मैं बताऊंगा। आई को देखो मैंने यहाँ लिखा है आई, फिर उसकी जो डॉट है उसको ऊपर ए लिख दिया है ऐसे, तो अपन को यहाँ आई से याद नहीं रखना, ए से याद रखना, इमेजनरी या एनिमे, एनिमेशन, एनिमेशन। सी से बनता है सेंट्रिक और ई से बनता है Egocentric. अब इस एक एक वर्ड का मीनिंग बताता हूँ आपको मैं। symbolic वर्ड का मीनिंग इसमें है कि जो Pre-operational stage है, पीओ है, उसके अंदर बच्चा किसी भी चीज़ को सिंबल से समझना स्टार्ट कर देता है। symbolic, कोई भी चीज़ हो उसको symbolic, जैसे मैं उसको भालू नहीं दिखा के भालू का जो जैसे टेडी होता है वो दिखा दूँ ऐसा, तो वो समझ जाता है, symbolic. Language डेवलप होने स्टार्ट हो जाती है इसके अंदर, ओके। एनिमेशन, एनिमेशन आप जानते ही हो। सेंट्रिक, सेंट्रिक का मतलब ये होता है कि जैसे कोई चीज़ है उसका एक ही यूज उसको पता होता है कि ये चीज़ इसी काम में आती है, सेंट्रिक। उसके दो चार यूज उसको नहीं पता होता। जैसे उसको मैं चाकू दिखाऊं तो उसको ये पता है कि चाकू सब्जी काटने के काम आता है, यदि उसको ये भी पता होता कि इस चाकू से किसी को मारा भी जा सकता है, ठीक है, वो तो डिसेंट्रिक हो गया। यदि उसको एक ही चीज़ पता है, पर्टिकुलर वर्क ही पता है उसको, तो उसको सेंटर सेंट्रिक अप्रोच बोलते हैं। उसको सेंट्रिक बोल, बोला जाता है कि उसका पर्टिकुलर वर्क ही पता है, उसके दो चार काम नहीं पता उसको। Egocentric का मतलब ये होता है कि उसको किसी चीज़ का नज़रिया, यदि बंदा किसी सिचुएशन को अपने नज़रिए से बताना चाहता है तो वो उसको चीज़ नहीं समझ में आती, उन उसका सेल्फ एक नज़रिया होता है वही समझ में आता है, उसको बताने वाला नज़रिया नहीं समझ में आता। जैसे मैं उसको कोई बात बोलूँ, उसका कोई दूसरा नज़रिया भी हो, वो उसको समझ में नहीं आएगा। उसका जो पर्सनल नज़रिया है वो उसी से देखेगा और उसको ये भी पता नहीं होता कि दूसरा नज़रिया भी हो सकता है इस बात का। अंडरस्टूड? तो इस पीओ के अंदर क्या क्या है SLiCe का, देखो एस का मतलब symbolic, एल का मतलब language डेवलप हो जाती है, आई को मैंने देखो ए ए बनाए यहाँ पे, सॉरी आई को मैंने ए बनाए यहाँ पे, ए से एनिमेशन याद हो गया, और सी से सेंट्रिक और ई से Egocentric. आप एक दो बार पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएगा। इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि language डेवलप कहाँ हो जाती है, pre operational stage, PO SLICE याद रखना आपको। पहले क्या था, सेम पीओ कॉफी, सेम का उल्टा आगे सामने अपोजिट याद रखना है, पीओ का आगे SLiCE याद रखना है, को CO concrete operational stage. तो इको का आप याद रखो Concrete, Concrete नहीं, Concrete का मतलब होता है प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष होता है Concrete का मतलब। CO concrete operational stage. आपको CO से आपको याद रखने के लिए Concrete याद रखना है। Concrete होते हैं ना जिससे अपन मकान वगैरह बनाते हैं, ठीक है, Concrete, ठीक है। तो ऐसे मानो एक ट्रक है, लॉरी, लॉरी बोलते हैं, बड़ा ट्रक होता है, उसके अंदर Concrete भरी हुई है, ठीक है, और उसके अंदर एक ड्राइवर बैठा हुआ है। उस ड्राइवर का नाम है डिसेंट कंजर, ठीक है, उस ड्राइवर का नाम है डिसेंट कंजर, ड्राइवर का नाम है आपका डिसेंट कंजर, ठीक है। उसको अपन बोल रहे हैं कि रिवर्स लेके आओ इसको, लॉरी रिवर्स लेके आओ डिसेंट कंजर। को से आपको Concrete याद रखना है। Concrete मतलब जो अपन मकान में छोटे पत्थर के टुकड़े होते हैं उनको Concrete बोलते हैं, ठीक है। तो वो जो लॉरी, जो ट्रक, बड़ा जो ट्रक होता है उसके अंदर भरी हुई है, और उस ट्रक के ड्राइवर डिसेंट कंजर नाम है, उसको अपन बोलते हैं कि डिसेंट कंजर लॉरी को रिवर्स में लेके आओ, ठीक है। तो देखो डिसेंट कंजर लॉरी रिवर्स, डिसेंट का मतलब हो गया डिसेंट्रिक अप्रोच, सेंट्रिक का उल्टा, मतलब एक चीज के दो काम भी उसको पता होते हैं।
नेक्स्ट कंजर का conservation, लोरी का लो का लॉजिकल, री का मतलब रीजनिंग, logical reasoning, ठीक है। रिवर्स का मतलब reversibility, ठीक है। जैसे इसके अंदर वर्ड को देख लेते हैं, डिसेंट्रिक अप्रोच। मैंने सेंट्रिक अप्रोच बताई कि किसी चीज़ का पर्टिकुलर मतलब चीज़ का एक ही वर्क पता होता है उसको, अब उसको वो दो चार काम और उसके पता होते हैं, मतलब डिसेंट्रिक आ जाता है। नेक्स्ट आता है conservation. जैसे एक गिलास में दूध है, ठीक है, मैंने उसको क्या किया, एक जग में डाल दिया, फिर मैं पूछूं उस बच्चे को कि इसमें कितना दूध है, ठीक है, यदि उसमें conservation नहीं होता तो वो बोलता एक जग दूध है, क्योंकि वो उस मात्रा को नहीं पहचान पा रहा है। अब उसमें conservation आ गया है, मतलब उस एक गिलास को आप बाल्टी में डालो, चाहे जग में डालो, चाहे किसी और दूसरी चीज़ में डालो, उसको यही पता होगा कि इसमें डाला है तो ये एक गिलास दूध ही है सब में। उसको बोलते हैं conservation. Logical reasoning मतलब logical reasoning ये तो सिंपल सा है। Reversibility, उसको reversibility आती है। जैसे उसको पता है कि चिकनी मिट्टी के मिट्टी से घड़ा बन सकता है और घड़े को वापस उसको उसको रिसाइकिल करके उसको चिकनी मिट्टी बन सकती है। ये reversibility उसको पता होता है, इस चीज़ से ये बनता है और इससे वापस ये भी बन सकता है। ये लास्ट वन है फी। भाई formal operational stage है। फी, फी क्या होती है? फीस। जैसे अपन कॉलेज की फ़ीस जमा कराते हैं, कोचिंग की फ़ीस जमा कराते हैं कि भाई देखो एक पापा है, एक फादर है, वो अपने बेटे की फ़ीस जमा कराता है और उसको बोलता है अब तू फ्यूचर के बारे में सोच, ठीक है, मैंने तेरी फीस जमा करा दी, अच्छे से पढ़ और फ्यूचर के बारे में सोच। अब फ्यूचर के बारे में सोच, ये लिखा हुआ है अब फ्यूचर। अब का मतलब है Abstract thinking, जो Concrete थिंकिंग होती है, जो प्रत्यक्ष थिंकिंग होती है, उसका उल्टा Abstract thinking. Abstract thinking का मतलब जैसे मैं आपको बोलूं कि आप सोचो कि हवा के अंदर एक त्रिभुज है तो आप इमेजिन कर लोगे, एक गाड़ी है ऐसे मैं इमेजिन कराऊं तो आप इमेजिन कर लोगे, इसको बोलते हैं Abstract thinking, ठीक है। यदि किसी में Abstract thinking नहीं होती है, उस, उस उसके अंदर यदि Concrete थिंकिंग होगी तो उसको दिखाना ही पड़ेगा वो चीज़। यहाँ पे इमेजिन करके आप माना कि ऐसा है तो वो सोच सकता है, उसको बोलते हैं Abstract thinking, ठीक है। Future thinking का मतलब वो अपने फ्यूचर के बारे में सोचने लग जाता है। तो इसका सिंपल सा है, आपको वो इसमें बहुत मेहनत लगी है मेरी, आपको बस याद रह जाए वर्ड, ये इतना बहुत काफ़ी है, ठीक है। किस स्टेज में कौन सा वर्ड आता है ये याद रखना है आपको। इसका जो आपका फॉर्मूला है आप याद रखिए, same P O coffee, understood. Same के आगे रखना है अपोजिट, पीओ के आगे SLiCe रखनी है, को को मतलब आप कंक्रीट का एक लोरी समझना है जिसको अपन को ड्राइवर है डिसेंट कंजर, जिसको अपन रिवर्स में बुला रहे हैं, लोरी रिवर्स में लेके आओ। और फी मतलब आपकी फीस जमा हो गई है, अब आपको फ्यूचर के बारे में सोचना है, अंडरस्टूड। सिंपल सा है, आप एक दो बार इसको देखना आपको याद रह जाएगा।
ये आपकी थ्योरी, आपकी Cognitive या Intellectual theory कंप्लीट हो गई। Jean piaget ने दी चार स्टेज हैं और उनके आगे क्या क्या होता है वो मैंने आपको बता दिया है। अब नेक्स्ट आते हैं moral development theory. Moral development theory दी गई Kholberg, Kholberg, इसको आपको याद रखना है, कोयल बर्ड, Kholberg कोयल बर्ड, एक से नाम है ना, याद रह जाएंगे। देखना कैसे। इस पूरी स्टेज को याद रखने के लिए आपको ये लाइन याद रखनी है, कोयल बर्ड की प्रारंभिक पारंपरिक सॉरी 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 कोयल बर्ड की पारंपरिक थ्री moral story. एक स्टोरी है जो मैं अभी सुनाऊंगा आपको, एक कोयल बर्ड की पारंपरिक स्टोरी है जो दादी दादा कई सालों से बोलते हैं। पा, पारंपरिक मतलब परिवार दर परिवार एक सुनाई जाती है, एक ऐसी स्टोरी है। कोयल बर्ड पारंपरिक थ्री मोरल, उसके अंदर तीन शिक्षाएं हैं, थ्री moral story, ठीक है। और पारंपरिक को इंग्लिश में बोलते हैं Conventional. इसका जो मेन वर्ड है इस थ्योरी का Conventional theory है। इसके अंदर तीन स्टेज होती हैं। इसमें देखो थ्री मोरल है, थ्री moral story है, इसलिए इसमें थ्री स्टेज होती हैं। और Conventional वर्ड पारंपरिक का वर्ड इसलिए मैंने इसको यहाँ ऐड किया है क्योंकि इसके जो थ्री स्टेजेज हैं वो है pre conventional, conventional and post conventional, conventional. Okay, pre conventional, conventional और post conventional, ये तीन स्टेज होती हैं। और हर स्टेज के अंदर दो दो लेवल होते हैं, मतलब टोटल तीन स्टेज हैं और हर स्टेज में दो दो लेवल है, तो मतलब total 6 लेवल हो गए इसके। तीन स्टेज मतलब आपकी Moral development theory है, ठीक है। वो किससे याद रखना है आपको, कोयल बर्ड की पारंपरिक Conventional थ्री moral story से याद रखना है। थ्री मोरल मतलब तीन स्टेज, हर स्टेज के अंदर दो दो लेवल, मतलब total 6 लेवल। मतलब Moral development theory Kholberg की थ्योरी है, उसके अंदर तीन स्टेजेज है और छः लेवल है, हर स्टेजेज के अंदर दो दो लेवल है। तीन स्टेजेज कौन सी हैं, इस वर्ड से आपको याद रह जाएगा, Pre conventional, फिर कन्वेंस conventional, post conventional, ये आपकी तीन स्टेज होगी। Age range सेम होगी, आपको मैंने बताया था, दो सगे वाली, दो मतलब दो, से सात और गा मतलब ग्यारह, ये तीन स्टेज होगी। इसके अंदर वो जीरो टू टू वाली नहीं होगी, उसको हटा देना है इसके अंदर, क्योंकि तीन ही है उसमें चार थी। ये लिखा हुआ है नीचे देखो, लास्ट लास्ट वाली line, age range same as Piaget but two to zero not present here.
अब कोयल बर्ड की कौन सी स्टोरी है देखिए, ये कोयल है एक, कोयल बर्ड पारंपरिक conventional 3 moral story. देखो एक स्टोरी बताता हूँ आपको। एक कोयल होती है, ठीक है, उसके जो फादर होते हैं वो बोलते हैं कि बाहर मत जाया करो, बाहर बहुत सर्दी है, ठीक है, बाहर गए तो आपकी पिटाई होगी। मतलब उनको वो उससे क्या सोचती है वो, वो जो कोयल है ऐसे सोचती है कि पापा अपन को बाहर नहीं जाने देंगे, अपन यदि बाहर जाएंगे तो वो मारेंगे, ठीक है। और उनकी माँ है, उसका दूसरा नज़रिया था, वो बोलती थी यदि आप बाहर नहीं निकलोगे, बाहर ही जाओगे तभी आपको नॉलेज मिलेगा, अंदर ही अंदर रहोगे तो दुनिया का नॉलेज नहीं मिलेगा, ठीक है। वो एक दिन क्या करती है, बाहर चली जाती है और बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, ठीक है, उसके कारण वो जम जाती है, अंडरस्टूड, और मरने वाली हो जाती है, मरने वाली हो जाती है। तब वो सोचती है कि यार पापा की बात मान लेते तो आज ये सज़ा नहीं मिलती, मतलब पापा की बात मान लेते तो सज़ा नहीं मिलती। Obey and punishment, यदि ओबे कर लेते तो पनिशमेंट नहीं मिलती। ये फर्स्ट स्टेज आपकी Pre conventional का फर्स्ट लेवल है, Obey and punishment, ठीक है। फिर वो दूसरी माँ, मम्मा के बारे में सोचती है कि मामा का नज़रिया दूसरा था, पापा का नज़रिया दूसरा था, तो वो सोचती है कि हर आदमी का अलग-अलग नज़रिया होता है, एक नज़रिया नहीं होता हर आदमी का, मतलब Individualism और एंड Exchange, मतलब नज़रिया अलग-अलग होता है, ठीक है। मैं स्टोरी सुना देता हूँ कि अपने पापा, उसके पापा बोलते हैं कि बाहर नहीं जाना, ठीक है, उसकी माँ बोलती है बाहर जाओगे तो ही आपको नॉलेज मिलेगा। वो बाहर निकलती है, सर्दी के कारण जम जाती है। तभी एक भैंस आती है वहाँ पे, बफेलो आती है और क्या करती है, उसके ऊपर गोबर कर देती है, ठीक है। उस गोबर की गर्मी से क्या होता है, उसको थोड़ी सी गर्मी मिलती है और वो थोड़ी ठीक हो जाती है, ठीक है। उसको अच्छा अच्छा लगता है उस गोबर के अंदर गर्मी से। यहाँ अच्छा अच्छा लगना मतलब गुड, Feel Good, गुड, ये गुड से याद रखो, Good boy बैड बॉय, ठीक है। और वो जब अच्छा अच्छा लगता है तो वो उस गोबर से सर निकाल के गाना गाती है, OLA OLA ऐसे गाना गाती है। ये स्टोरी आपको अमिताभ बच्चन की एक मूवी है बुड्ढा होगा तेरा बाप, उसमें मिलेगी, वही स्टोरी है सेम, मैंने उसको थोड़ा सा मॉडिफाइड किया है, ठीक है। तो वो गाना गाती है, ये गाना जब उसको अच्छा अच्छा लगता है, Feel Good, उससे आपको Good boy बैड गर्ल याद रखना है। सेकंड स्टेज आपकी conventional stage का फर्स्ट जो लेवल है वो है good boy bad boy, good, good boy और Good Girl सॉरी, ठीक है। OLA, OLA मतलब ऑर्डर और ला, OLA, ये फोर्थ लेवल हो गया आपका।
अब क्या होता है, जब वो गाना गाती है तो वहाँ पे एक बिल्ली आती है, उसको वहाँ से निकालती है और उसका, उसको शिकार कर लेती है। वो मतलब धोती है और खा लेती है उसको और उसको मार देती है, मार देती है और खा लेती है। तो ये आपकी उसका शिकार कर लेती है। देखो शिकार ये लिखा हुआ है यहाँ पे, शिकार। शिकार को देखो मैंने कैसे लिखा, सी सी मतलब एस, का मतलब सी लिख दिया मैंने, रे रे का आर लिख दिया, शिकार S C R लिख दिया। अब एस का मतलब है सोशल और सी का मतलब है कॉन्ट्रैक्ट और आर का मतलब है राइट्स। शिकार कर लेती है और वो मर जाती है। और मरना एक यूनिवर्सल ट्रूथ होता है, मतलब यूनिवर्सल प्रिंसिपल याद रखना उससे। अब अपन आते हैं बैक, आपको समझा देता हूँ कहानी क्या होती है। एक कोयल बर्ड होती है जिसके माँ पापा क्या बोलते हैं कि बाहर मत निकलना नहीं तो मैं पीटूंगा, ठीक है, बाहर बहुत सर्दी है। और उसकी माँ बोलती है कि बाहर नहीं जाओगे तो नॉलेज नहीं आएगा। वो वहाँ से निकल जाती है और बाहर की सर्दी से क्या होता है, वो जम जाती है और मरने वाली होती है। मरने वाली होती है तो वहाँ पे क्या भैंस आती है एक, मरने वाली होती है तो वो दो चीज़ सोचती है कि यार पापा बोल रहे थे वो बात भी सही थी और माँ का नज़रिया भी अलग था। और जब वहाँ पे एक भैंस आती है उसके ऊपर वो गोबर कर देती है, गोबर की गर्मी से उसको अच्छा अच्छा लगता है, वापस वो सही होती है और सर निकाल के गाना गाने लग जाती है, ठीक है। तभी एक बिल्ली आती है, ठीक है, और बिल्ली आके उसको निकाल के शिकार कर लेती है और वो मार देती है उसको। अंडरस्टूड? इस कहानी से तीन शिक्षा मिलती है। कौन कौन सी? पहली कि अपन को अपने ऊपर कोई गोबर करे वो अपना दुश्मन हो, ये ज़रूरी नहीं है, वो दोस्त भी हो सकता है। दूसरी चीज़, दूसरी शिक्षा कि कोई अपन को गोबर से निकाल के धोए वो अपना दोस्त हो, ये ज़रूरी नहीं है, वो अपना दुश्मन भी हो सकता है, जैसे बिल्ली है। और तीसरी मेन शिक्षा ये है कि जब अपने ऊपर किसी ने गोबर कर दिया हो, अपन पर्टिकुलर उस सिचुएशन में है, गलत सिचुएशन में है, उस समय सर निकाल के गाना नहीं गाना चाहिए। ये तीन शिक्षाएं मिलती है इसमें, इसलिए इसको कोयल बर्ड Conventional पारंपरिक थ्री moral story बोलते हैं। अब इसको अपन ने इसी जो अपनी मोरल थ्योरी है उसके अंदर इंप्लीमेंट कर दिया है। देखो इसके पास तीन सिचुएशन आई, पापा ने मना किया, माँ ने बोला बाहर जाओ, वो बाहर गई, तो वहाँ पे उसने मरने वाली थी, वहाँ क्या सोचा कि पापा बोल रहे थे कि बाहर नहीं जाना है, उनकी बात को मानना है, ओबे करना है, नहीं तो वो मारेंगे। Obey and punishment first. दूसरी, उसने सोचा कि पापा मना कर रहे थे, मम्मा ने बोला कि बाहर जाओ, ठीक है, वहाँ से नॉलेज मिलेगा। मतलब हर आदमी का Individualism और सबका नज़रिया अलग अलग होता है, वो चेंज होता रहता है, Exchange, Individualism और Exchange. अंडरस्टूड? नेक्स्ट क्या हुआ, वो सर्दी के अंदर जमने वाली होती है, उसके ऊपर जब गोबर गिरता है तो उसको अच्छा अच्छा लगता है, अच्छा मतलब गुड। अब गुड से आपको याद रखना है Good boy और Good Girl स्टेज।
अंडरस्टूड। और वो बाहर निकाल के कौन सा सर निकाल के गोबर से कौन सा गाना गाती है? OLA, OLA, ओ से ऑर्डर और ला से लॉ। ये आपको फोर्थ स्टेज याद, फोर लेवल याद हो जाएगा इससे। फिर क्या होता है, वहाँ बिल्ली आती है, उसका शिकार कर लेती है। शिकार को मैंने क्या बोला, S C R. S C का मतलब Social contract और आर का मतलब पर्सनल राइट्स, ठीक है। वो आपकी फिफ्थ लेवल हो गया थर्ड स्टेज का, ठीक है। और लास्ट में वो मर जाती है, मतलब डेथ, यूनिवर्सल ट्रूथ होता है डेथ, उससे आपको याद रखना है यूनिवर्सल प्रिंसिपल। तो इसमें से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं कि भाई यूनिवर्सल प्रिंसिपल कौन सा लेवल है मोरल स्टेज का, तो आपको बताना सिक्स्थ है, थर्ड स्टेज का दूसरा लेवल मतलब सिक्स्थ लेवल, आपको ऐसे याद रह जाएगा इस स्टोरी से। अंडरस्टूड। ये आपकी कौयल बर्ड स्टोरी कंप्लीट है, ठीक है, थैंक यू। अब दोनों स्टोरी, ये दोनों थ्योरीज आपकी कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। एक को सेम पीओ कॉफ़ी से समझाया मैंने और दूसरी को Kholberg conventional three moral story से मैंने आपको समझाया। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको ईजी, आपकी एनर्जी और टाइम बचाने के अंदर ये मेरी मेहनत कामयाब होगी। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यहाँ पे अपनी थ्योरीज सारी कंप्लीट हो गई हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you.